Hi Everyone, मैं हूं राहुल और आज की अपनी इस वीडियो में मैं आपको excel में बताने जा रहा हूं एक ऐसे फीचर के बारे में जो शायद आपके काम भी आ सकता है। दोस्तों जनरली हम करते क्या है कि जैसे हमारे पास ये हमारा एक कॉलम है और हमारा एक यहाँ पे ये रो है, राइट। हम यहाँ पे कोई भी कंटेंट लिख रहे हैं, जैसे मान लो मैंने यहाँ पे कुछ भी लिखा एम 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 करते हुए, तो कंटेंट क्या होता है कि हमारा जो है वो लिखते लिखते जो है काफ़ी जो है ये बॉर्डर के बाहर चला जाता है। तो हम क्या करते हैं भाई, हम ऐसे में या तो हम पूरे इन दो सेल को हम यहाँ पे मर्ज कर लें, या तो फिर हम इसी सेल को रैप टेक्स्ट की हेल्प से जो भी हमारा कंटेंट है वो रो की हाइट को इंक्रीज डिक्रीज करके हम एक रो में कवर कर लें। तो गाइस यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे हम चाहते हैं कि ना हम कॉलम की विड्थ को यहाँ पे हम मॉडिफाई करें और ना ही हम रो की हाइट को यहाँ पे मॉडिफाई करें, राइट। हम यहाँ पे ये चीज़ नहीं चाहते, हम चाहते हैं कि हमारा जो भी कंटेंट है वो एक सेल में बिना इन दोनों के मॉडिफिकेशन से वो सेल की जो हाइट और विड्थ है वो भी एक जैसी रहे और जो हमारा कंटेंट है वो भी सेल के अंदर फिट हो जाए, राइट। तो अब ऐसे केस में ना हमारे पास एक ऑप्शन निकल के आता है जो कि है Shrink To Fit, जो कि हमें alignment group में मिलेगा टेक्स्ट कंट्रोल के अंडर। तो अभी तो मैंने आपको यहाँ पे ये समझा दिया कि भाई कि हम Shrink To Fit का use कहाँ करेंगे, जहाँ पे आपको एक सेल में बिना उसकी हाइट और विड्थ को मॉडिफाई किए हमें हमारे कंटेंट को फिट करना है, वहाँ पे हम Shrink To Fit का इस्तेमाल करेंगे। आइए एक बार सिस्टम में चलते हैं और देख लेते हैं कि ये ऑप्शन काम कैसे करता है। तो गाइस जैसा कि आपको यहाँ पे सिस्टम की स्क्रीन दिखाई दे रही है और अगर मैंने यहाँ पे मान लो कोई कंटेंट लिखा, मैंने इस तरीके से कोई कंटेंट लिख दिया, राइट, एंटर कर दिया, तो अभी क्या है कि देखिए हमारा जो हमारा जो यहाँ पे सी कॉलम है, अब सी कॉलम का बॉर्डर तो यहाँ तक है, लेकिन जो हमारा कंटेंट है वो डी तक भी चला गया है और ई तक भी चला गया है, तो मतलब कि मल्टीपल सेल को कवर कर रहा है। हालांकि जो हमारा कंटेंट है वो है एक ही सेल में, इसमें नहीं है, है तो वो सी फोर में जो आपको जो आप यहाँ सेल देख पा रहे हैं, बट जो कंटेंट है वो इतना लॉन्ग है कि वो बाकी आ, सेल को भी कवर कर लिया है। तो अब ऐसे में क्या है कि हम यहाँ पे अलाइनमेंट आप ग्रुप देख रहे हैं, alignment group में यहाँ पे हमको ये डायलॉग बॉक्स लॉन्चर है, हमें इस पर क्लिक करना है तो हमारे पास बहुत सारी यहाँ पे सेटिंग्स आ जाएगी, जहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट टैब दिए हुए हैं, नंबर, अलाइनमेंट वगैरह वगैरह। तो कल की वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे रैप टेक्स्ट के बारे में बताया था, जिसको आप जाके देख सकते हैं कि इसका कैसे और क्या use होता है। तो यहाँ पे क्या है कि Shrink To Fit एक नेक्स्ट ऑप्शन है। तो Shrink To Fit क्या करेगा मैंने आपको अभी बता दिया है, एक बार इसको टैप करेंगे, मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया इसे और क्लिक करके मैंने इसको कर दिया ओके। तो अभी आप देखेंगे कि जो आपका कंटेंट है वो क्या कर रहा है कि वो एक सेल के अंदर ही वो वहां पे पूरा कवर कर दिया। अब हालांकि आपको समझ में तो ये आ नहीं रहा कि ये क्या है, क्योंकि भाई देखो यहाँ पे आपका कंटेंट जितना भी बड़ा रहेगा, तो क्योंकि वहां पे आपने excel के उस फीचर को इनेबल किया हुआ है, तो अब यहाँ पे excel का काम है भाई उस चीज़ को करना, तो वो एक सेल में कवर तो कर देगा, लेकिन वो अगर ज़्यादा लॉन्ग कंटेंट रहेगा तो फिर वो आप उसे पढ़ नहीं पाओगे और अजीब सी भाषा में आपको यहाँ पे इस तरीके से दिखाई देगा, राइट। तो आप इसको यहाँ तो पढ़ पाएंगे, लेकिन सेल पे आपको जो डिस्प्ले करेगा वो कुछ इस तरीके से यहाँ पे दिखाई देगा। तो ध्यान रहे कि जो Shrink To Fit option का हम use करेंगे ना, वो मतलब कि एक लिमिट तक करेंगे। जैसे मान लिया कि भाई हमारा जो कॉलम का विड्थ है वो कुछ इतना बड़ा है, तो ऐसे में देखिए फिर भी थोड़ा बहुत वो उसे एडजस्ट करके वो आपको दिखा रहा है कि हाँ डी एफ जी कुछ लिखा हुआ है। जैसे हमने यहाँ पे लिखा my name is Rahul, मैंने ऐसे लिख दिया, राइट। अब ये जो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ये बहुत बड़ा नहीं है, बस थोड़ा सा ही बड़ा है। क्या करेगा, उस कंटेंट को ही कंप्रेस करके ना उसी सेल में उसे एडजस्ट कर देगा। तो मतलब कि देखिए कंप्रेस होके सेल में, मतलब ना तो सेल की हाइट को उसने मॉडिफाई किया ना कॉलम की विड्थ को मॉडिफाई किया, केवल आपके कंटेंट को जरा सा वो कंप्रेस करके एक ही सेल में उसने फिट कर दिया। नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पे, अ, ऑप्शन आता है मर्ज सेल का, मैंने इस पे ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखी हुई है, आप जो, आप जाके उसे वहाँ पे देख सकते हैं, राइट। और मर्ज सेल में यहाँ पे और भी कई ऑप्शंस आते हैं, जैसे मर्ज अक्रॉस, मर्ज सेल, तो इस पे भी उस वीडियो में आपको सारी नॉलेज मिल जाएगी। तो I hope कि आपको यहाँ पे shrink to fit का, अ, कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। ऑप्शन बहुत बढ़िया है, आपको इसका हल्का लिमिटेड use करना होगा तभी ये सही तरीके से काम करेगा। तो अगर आपको वीडियो ये पसंद आई हो तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब सब कर देना। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।